Kapoor खानदान की औरतें फिल्म इंडस्ट्री में काम नहीं करती, ये रूल कब से चला आ रहा है। हालांकि alia bhatt ने इस रूल को तोड़ा है और शादी के बाद भी वो फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रही है। बेटियों की अगर बात करें Kapoor फैमिली की, तो karishma kapoor ने इस रूल को तोड़ा था और उन्होंने काम किया, फिर kareena ने भी काम किया। लेकिन अब Kapoor फैमिली की एक और बेटी है जो फिल्म इंडस्ट्री में काम करने जा रही है और वो एक बड़े शो का हिस्सा होने वाली है। ये और कोई नहीं बल्कि ranbir kapoor की बहन है riddhima kapoor. riddhima kapoor जो कि एक ज्वेलरी डिजाइनर है, सोशल मीडिया पर वो एक्टिव रहती है, फिल्मी पार्टीज में वो नजर आती है, लेकिन किसी फिल्म का कमर्शियल प्रोजेक्ट का वो हिस्सा नहीं रही है। बट अब सुनने में आ रहा है कि riddhima kapoor भी Debut करने जा रही है और उन्हें चांस दिया है नेपोटिज्म किंग कहलाने वाले karan johar ने। karan johar के show fabulous lives of Bollywood wives जो सीरीज है उसके इस सीजन में riddhima kapoor भी नजर आने वाली है। आपको बता दें कि ये वो सीरीज है जिसके अंदर शाहरुख की वाइफ, चंकी पांडे की वाइफ, संजय Kapoor की वाइफ, सीमा सचदेह, नीलम, ये सभी नजर आते हैं और अपनी पर्सनल लाइफ, अपनी ब्यूटी सीक्रेट्स के बारे में ये बात करते हैं। अब इसी शो का हिस्सा ranbir kapoor की बहन रिद्धिमा भी बनने जा रही है। कहा जा रहा है कि इस शो के नेक्स्ट सीजन में सिर्फ मुंबई की ही हाईफाई लाइफ नहीं बल्कि दिल्ली की भी हाईफाई लाइफ दिखाई जाएगी और दिल्ली की हाईफाई लाइफ दिखाने के लिए रिद्धिमा को चूज किया गया है और रिद्धिमा इस सीजन में नजर आने वाली है। तो इस तरीके से riddhima kapoor भी फिल्म इंडस्ट्री में अपना Debut करने जा रही है। Kapoor खानदान की एक और बेटी शादी के बाद, मां बनने के बाद फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा बनेंगी।